नमस्कार, उत्तर प्रदेश की खबरों के मेगा बुलेटिन अपना उत्तर प्रदेश में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ Kavendra Chauhan हूं। चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। चुनावों की तारीखों की घोषणा होने के बाद सभी सियासी दल अपनी पार्टी को मजबूत करने में लगे हैं। दूसरे चरण में चौदह फरवरी को मतदान होना है। वहीं टिकट को लेकर नेता भी पार्टी का जनाधार बढ़ाने की बात कहकर पार्टी की जीत का दावा कर रहे हैं। बदायूं की एक सौ सत्रह विधानसभा दातागंज से बीजेपी से टिकट की दावेदारी कर रहे बीजेपी नेता राजीव कुमार सिंह से खास बातचीत की हमारे संवाददाता विजय राठौर ने। आप इसको सुनिए।
News World India की टीम आज बदायूं जनपद के एक सौ सत्रह विधानसभा दातागंज पे पहुंच चुकी है। अगर एक सौ सत्रह विधानसभा दातागंज सीट के इतिहास की बात की जाए तो बड़ा दिलचस्प इतिहास रहा है, जिसकी भी सत्ता रही को रिपीट किया है। दो हज़ार सत्रह में बी एस पी से विनोद कुमार शाक्य को हरा करके जो है वर्तमान जो विधायक राजीव कुमार सिंह और बब्बू भैया ने यहाँ पे कमान संभाली थी। अब देखना है कि भारतीय जनता पार्टी ने फिर से एक बार इन पर भरोसा जताते हुए फिर से जो है इनको घोषित किया है। अब देखना ये होगा कि दो हज़ार बाईस चुनाव नज़दीक है, चौदह फरवरी को वोटिंग होना है, एक बार जो रिपीट कर पाएंगे कि नहीं। आज एक सौ सत्रह विधानसभा से विधायक राजीव कुमार सिंह जो आ, कल ही जो है पार्टी ने टिकट घोषित किया है और दोबारा से इन पर भरोसा जताया है। हम इनसे बात करेंगे कि जो पार्टी ने तो एक बार भरोसा दोबारा से जताया है, क्या जनता कितना भरोसा जताएगी और जनता के बीच कौन कौन से कार्य जो पांच वर्ष में किए हैं और क्या वादे लेकर के जनता के बीच जा रहे हैं।
देखिए, पाँच वर्ष हमारी आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने पूरे देश में गरीबों को, किसानों को, महिलाओं को, युवाओं को, सभी वर्गों को साथ लेकर सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के संकल्प लेकर हमने काम किया और हमने गांव तक पहुंचने का काम किया है। गांव के गरीबों की समस्याओं को समाधान किया है। हमने वादे नहीं किए, काम किया है। और आज यही कारण है कि सारे दल घबराए हुए हैं और सब एक हो रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी की आंधी है, सुनामी है। आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में, आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में पिछली बार से अधिक उत्तर प्रदेश में तीन सौ से पार लेकर सीटें हम सरकार दोबारा बनाएंगे। आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में निसंदेह उत्तर प्रदेश प्रगति की ओर जा रहा है, उन्नति की ओर जा रहा है। मैं अपनी विधानसभा की बात क्या करूं, पूरे उत्तर प्रदेश में भारी बहुमत से भाजपा की सरकार बनने जा रही है।
देखिए, अगर विधायक जी बात की जाए एक सौ सत्रह विधानसभा की जो हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर तीन हजार करोड़ से अगर कहा जाए तो साठ वर्षों में जो नहीं हुआ को दातागंज की जनता को जिस चीज का इंतजार था, तो एक तीन हजार करोड़ विधानसभा के लिए बहुत बड़ा काम होता है, तो किस किस तरह से जो है तीन हजार करोड़ का काम हुआ है?
नहीं देखिए, मैंने पूरी विधानसभा में बिना भेदभाव के निष्पक्षता के आधार पर जहां जिस चीज़ की जरूरत थी सरकार के साथ सहयोग करके आदरणीय योगी जी का मैं बहुत बहुत आभारी हूँ, आदरणीय मोदी जी का भी आभारी हूँ। उन्होंने कई परियोजनाएं जो हमारे दातागंज के विकास में मील का पत्थर होंगी, साबित होंगी, जैसे हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन की एक एथेनॉल की फैक्ट्री जो सपना था इस दातागंज क्षेत्र में लगी है। हमने एक बहुत बड़ा बिजली घर भी यहाँ बनाने का काम किया है सैंजनी में। एक सैंजनी में महिला पी ए सी की बटालियन कई सौ करोड़ की दातागंज में स्थापित हो गई है। जिला कृषि विज्ञान केंद्र समड़ेर में काम कर रहा है, स्थापित हुआ और बन के तैयार हो गया। उसावा में राजकीय महाविद्यालय बन के तैयार हो गया, उसमें शुरुआत होने वाली है। फायर स्टेशन जो कहीं नहीं था यहाँ पर बनवाया गया दातागंज में और वो भी चालू हो गया है। इसी तरीके से रामगंगा पर पुल और कितने काम जो इस क्षेत्र की आवश्यकता थे, पांच जून, जूनियर हाई स्कूल को हाई स्कूल करवाने का काम हमारी सरकार ने किया है। हर ब्लॉक में एक हाई स्कूल दिया गया है। मतलब जो जनता की आवश्यकताएं थी उन सब आवश्यकताओं को पूरा करने का प्रयास किया गया है। जनता तन मन से भारतीय जनता पार्टी के साथ है और मैं दावा करता हूं कि जो भारतीय जनता पार्टी ने विश्वास किया है, यहाँ की जनता उस विश्वास को पूरा करने का काम करेगी और पिछली बार से पचास हजार अधिक वोटों से जनता यहाँ से विजयी बनाकर विधानसभा में भेजेगी, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है। क्योंकि यहाँ की जनता तन मन से दिल से भारतीय जनता पार्टी के साथ है और मैं उनके साथ हूँ। वो और हम सब मिलकर एक नया इतिहास बनाने का काम करेंगे।
विधायक जी, पांच वर्ष गुजर गए, पांच वर्षों में जो कार्य हुआ, आपको लगता है कि ऐसे कौन से काम छूटे हैं दो हज़ार बाईस में पुनः चुन करके आएंगे तो उनको अभी बाकी करना है?
नहीं, अब देखिए सड़कें यहाँ हो गई, स्कूल हो गए, कृषि विज्ञान केंद्र हो गया और आप फायर स्टेशन हो गया, हिंदुस्तान पेट्रोलियम की एक फैक्ट्री लग गई। इसके अलावा भी अब जहाँ भी जो ज़रूरत होंगी, मैं समझता हूँ कि कुछ रोजगार के अवसर देने के लिए कुछ और उद्योग यहाँ पर स्थापित किए जाएं। ये क्षेत्र पिछड़ा क्षेत्र है।
जैसे अगर जैसे रो, रो, रोजगार की अगर बात की जाए तो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां लगेंगी, उनसे अलावा अगर अगर आने वाले पांच वर्षों में किस तरह के और रोजगारों के युवाओं के लिए रोजगार का जो है?
नहीं, जैसे हमारी सरकार प्लेसमेंट करती है, हमारी सरकार की बहुत सी योजनाएं हैं जो हर विधानसभा में जाकर वहाँ पर प्लेसमेंट के मेले लगवाते हैं और वहाँ के लोगों को रोजगार देने का काम करते हैं। और मैं समझता हूँ कि यहाँ के काफ़ी सैकड़ों की तादाद में लोगों को रोजगार मिला है और आगे आने वाले समय में भी यहाँ कुछ ऐसी फैक्ट्रियाँ, ऐसे उद्योग स्थापित करने के काम किए जाएंगे। और जो हमारे एक जनपद एक उत्पाद के द्वारा भी हम यहाँ के लोगों को स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से हम उनको यहाँ से लाभान्वित करके यहाँ की बेरोजगारी को दूर करने का काम करेंगे।
ये ये थे हमारे जो है वर्तमान विधायक भी हैं एक सौ सत्रह विधानसभा दातागंज से, और जो काम अधूरे छूटे आने वाले पाँच वर्षों में उनको पूरा करने के बाद जो है एक बार रोजगार के जो है अवसर, रोजगार मिलने वाले जो इस तरह की फैक्ट्रियों का यहाँ पे निर्माण किया जाएगा। कैमरा पर्सन सुधीर के साथ विजय राठौर, News World India.
चलिए तो अब आपको संत कबीर नगर लिए चलते हैं। चुनावों की तारीखों की घोषणा होने के बाद सभी सियासी दल अपनी पार्टी को मजबूत करने में लगे हैं। वहीं टिकट को लेकर नेता भी पार्टी का जनाधार बढ़ाने की बात कह रहे हैं। संत कबीर नगर की तीन सौ तेरह विधानसभा खलीलाबाद से बीजेपी से टिकट की दावेदारी करने वाले बीजेपी नेता वैभव चतुर्वेदी ने बीजेपी के सुशासन विकास के सहारे बीजेपी की जीत का दावा किया है। खलीलाबाद विधानसभा से बीजेपी नेता वैभव चतुर्वेदी से खास बातचीत की हमारे सहयोगी हेमंत सिंह ने, आप भी सुनिए।
आचार संहिता लग चुकी है और चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। सभी राजनीतिक दल तोड़ फोड़ तोड़ फोड़ में लगे हैं और अपने राजनीतिक कुनबे को बढ़ाने के लिए सारी पार्टियां एड़ी का से चोटी का जोर लगा रही हैं। इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ भाजपा के संत कबीर नगर के खलीलाबाद विधानसभा से किस्मत आजमा रहे हैं वैभव चतुर्वेदी जी, भाजपा नेता हैं और समाजसेवी भी हैं। उन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं कि भाजपा की इस संत कबीर नगर में क्या जो तीनों सीटें हैं वो क्या बचा पाएगी भारतीय जनता पार्टी। बहुत बहुत स्वागत है News World India में वैभव जी। क्या मानते हैं कि क्या तीनों सीट बीजेपी संत कबीर नगर में बरकरार रख पाएगी?
बहुत धन्यवाद। निश्चित रूप से संत कबीर नगर की तीनों विधानसभाएं हैं सर, खलीलाबाद, सदर और मेहदावल, तीनों सीटें इससे पहले भी भाजपा दो हज़ार सत्रह में जीती थी और फिर दो हज़ार बाईस में भी भाजपा ही जीतेगी, इसमें कहीं बट नहीं है।
जिस तरह से तो, जोड़ तोड़ की राजनीति चल रही है, सारे राजनीतिक दल जो है अपनी पार्टी को मजबूत करने में लगे हैं और आप भी जो है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जनाधार जुटाने की अथक प्रयास में कई महीनों से प्रयास कर रहे हैं, गांव-गांव दौड़ रहे हैं और लोगों को भारतीय जनता पार्टी से जोड़ने की कवायद आप गांव-गांव कर रहे हैं। कितनी सफलता दिखती है और लोगों का रुझान क्या है?
देखिए, पूरा नीचे तक जो जनाधार है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ है लोगों का। हर गांव में, हर चौराहे पर, जहां भी हम लोग जनसंपर्क में जा रहे हैं, जहां भी हम लोग लोग जा रहे हैं, हर जगह की रिपोर्ट यही है कि जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है। जनता फिर से दो हज़ार सत्रह से पहले का आतंक फिर से स्वीकार करने के मूड में नहीं है। जिस तरह की स्थिति दो हज़ार सत्रह से पहले उत्तर प्रदेश में रही है, वह फिर से जनता देखने के एकदम मूड में नहीं है। जनता राम राज्य चाहती है और वह राम राज्य भारतीय जनता पार्टी की सरकार से ही आएगा, परम पूज्य महाराज जी की ही अगुवाई में आएगा। तो इसलिए जनता फिर से इस दो हज़ार बाईस में पुनः प्रचंड बहुमत की सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनाएगी।
क्या मानते हैं कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के मंत्री और नेता विधायक जो है बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी छोड़ रहे हैं, उसी क्रम में खलीलाबाद सदर सीट पर भी भारतीय जनता पार्टी के विधायक ने भी साइकिल की सवारी करना मुनासिब समझा और भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के चले गए, तो क्या मानते हैं इसका कितना इम्पैक्ट देखने को मिलेगा चुनाव में?
देखिए, कोई बड़ी संख्या में कोई भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के नहीं जा रहा है। वही लोग जिन लोगों ने क्षेत्र में काम नहीं किया है, जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के लहर में जो लोग जीते और क्षेत्र में जरा सा भी काम नहीं किए, खाली गुंडई, बदमाशी, लोगों को मारना पीटना, ज़मीन कब्जा करना, इधर उधर तीन पाँच के काम करना, लोगों को लड़ाना भिड़ाना, इनके खिलाफ मुकदमे कराना, उनके खिलाफ मुकदमे कराना, क्षेत्र में जनता का कुछ नहीं सुनना, जनता को प्रताड़ित करना, जनता के बीच कभी नहीं रहना, ऐसे लोग ही जिनको पता है कि भारतीय जनता पार्टी स्वीकार नहीं करेगी, शीर्ष नेतृत्व इन लोगों को स्वीकार नहीं करेगा, जनता इनको स्वीकार नहीं करेगी, ऐसे लोग ही जाकर के दूसरी पार्टी का दामन थाम रहे हैं। और ऐसे लोग ऐसी पार्टी का दामन थाम रहे हैं जो उसी विचारधारा के हैं। गुंडई करना, मारपीट करना, लोगों को बुला बुला के मारना पीटना, इस तरह की दबंगई करना, ऐसे लोग जो सरकार के दम पे सब करते थे, ऐसे लोग ही जाकर के दूसरी पार्टी का दामन थाम रहे हैं। जनता इनको स्वीकार नहीं करेगी।
तो क्या ऐसे विधायक जो इस तरह की गुंडई करते थे, मारते थे, लोगों को पीटते थे, एक ठेकेदारी का जो तरफ जिनका रुझान रहा, ऐसे लोग ही पार्टी को अगर बर्बाद कर रहे थे, पार्टी की साख जो है फिजा खराब कर रहे थे, तो पार्टी ने इससे पहले उनके ऊपर एक्शन क्यों नहीं लिया? बड़ा सवाल उठता है।
इसमें एक्शन भी लिया गया है, इसमें एक्शन भी लिया गया था और ये बातें जग जाहिर हैं कि एक्शन लिया गया था। पर चुनाव को दृष्टिकोण देखते हुए यह लोग टिकट काटा जाता है इन लोगों का, पर यह लोग पहले ही भाग खड़े हुए, तो अच्छी चीज़ है, भाग खड़े हुए ठीक हुए। जनता अब मैदान में आएंगे तो जनता बताएगी, हम लोग बताएंगे, मैदान में आने दीजिए समय पर।
खलीलाबाद विधानसभा सीट जो है अमूमन देखा जाए तो वर्षों से बीजेपी के पास ही कब्जे में रही है और बीजेपी की सीट मानी जाती है खलीलाबाद विधानसभा। तो यहाँ समीकरण जो विपक्ष मान रहा है, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी जो है एम वाई का समीकरण लेके चल रही है, तो क्या कितना इम्पैक्ट जातिवादी जो है इम्पैक्ट जो है इस विधानसभा में देखने को मिलेगा?
देखिए, जो लोग जातवाद से तोड़ना चाहते हैं, हम लोग राष्ट्रवाद से उनको जोड़ रहे हैं और जनता इस सब जातिवादों से ऊपर उठ करके वोट करती है। अब ये जनता ये सब चीज़ों को समझ चुकी है। आपने देखा है कि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में ये जातिगत समीकरण बहुत चरम पर था और अपने जितने चरम पर हो सकता था उतने चरम पर इन इन क्षेत्रीय पार्टियों ने, इन राज्य स्तरीय पार्टियों ने किया।
जो आप एम वाई का समीकरण आप जिसकी चर्चा कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी ने, बहुजन समाजवादी पार्टी ने दो, दोनों ने गठबंधन करके हर सीटों पर चुनाव लड़े थे। इससे बड़ा जातिगत फैक्टर क्या हो सकता था उत्तर प्रदेश के लिए? पर जनता ने दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में, लोकसभा चुनाव में दिखा दिया कि जात पात से ऊपर उठ करके वोट होता है और अब फिर से वही होगा। ये जातिगत समीकरण कहीं काम नहीं आने वाले हैं, जनता उससे ऊपर उठ करके वोट वोटिंग करेगी। दोनों जातियों का, दोनों पार्टियों के जो कैडर के वोट थे वो जोड़ लिए गए, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के वोट्स आप देख लीजिए, आपको लोकसभा चुनाव के रिजल्ट्स में दिख जाएंगे। तो ये फिर से उत्तर प्रदेश के इस चुनाव में, दो हज़ार बाईस के चुनाव में आपको फिर से दिखेगा कि जातिगत फैक्टर जरा सा भी काम नहीं करेंगे। लोगों को सुशासन पसंद है, लोगों को राम राज्य चाहिए, लोगों को विकास चाहिए, लोगों को चाहिए कि अच्छी सड़कें हों, मेडिकल कॉलेज हो, स्कूल हो, बिजली मिले, किसानों को जो है सम्मान मिले, राशन मिले। ये सब चीज़ें भारतीय जनता पार्टी की सरकार दे रही है, परम पूज्य महाराज जी दे रहे हैं। गुंडे खत्म हो जाएं, माफिया खत्म हो जाएं, माफियाओं को जरा सा भी तवज्जो न मिले, वो जेल के अंदर रहें, ये सब चीज़ें भारतीय जनता पार्टी करके दे रही है। समाजवादी पार्टी के बस की बात नहीं है ये सब करके दे पाना। उनके लोग ही इस तरह से हैं तो वो लोग क्या करेंगे?
एक सवाल उठ रहा है, विपक्ष उठा रहा है कि उन लोगों के ऊपर कार्रवाई हो रही है जो कुछ जातिगत लोग इस तरह से हैं, कुछ जातियों को देख के जो है योगी जी का बुलडोजर चल रहा है, ये विपक्ष का आरोप है।
जैसे आप बताइए कौन सी जात की विशेष कर महाराज जी ने बुलडोजर चलवाया है? महाराज जी ने बुलडोजर चलवाया, महाराज जी ने जे सी बी चलाई, महाराज जी ने जेल में भेजा, तो ऐसे लोगों को भेजा जिनका क्षेत्र में एक माफिया के तौर पर इमेज था, जो लोग गुंडई करते थे, ज़मीन कब्जा करते थे, दबंगई करते थे, ऐसे माफियाओं, ऐसे गुंडों को महाराज जी ने बुलडोजर चलाया, जे सी बी चलाया। इसमें जात पात देख करके नहीं किया गया। और ऐसे लोग किसी जाति और किसी धर्म के हितैषी नहीं होते हैं, ऐसे लोगों को सिर्फ अपनी महत्वाकांक्षाएं दिखती हैं।
महंगाई का मुद्दा एक आ रहा है कि, कि महंगाई से जनता त्रस्त है, उसका भी इम्पैक्ट विपक्ष लेके बुनाने की कोशिश कर रहा है।
नहीं, मैं इस चीज़ से सहमत नहीं हूँ। मैं भी क्षेत्र में जा रहा हूँ, महंगाई के मुद्दे पर जनता बहुत सहमत है और इसमें कहीं वो नहीं है। महंगाई का फैक्टर ये विपक्ष के द्वारा एक बनाया गया गया एक माहौल है, पर महंगाई का फैक्टर को कहीं ठीक है, जो चीज़ें थोड़ी बहुत महंगी हैं, इन्फ्लेशंस होते हैं, मार्केट की चीज़ें अप डाउन करती हैं, इन्फ्लेट करती हैं, पर इसके जनता का इसका, क्योंकि उसका विकल्प भी सरकार उनको देती है। जो बहुत गरीब तबके के लोग हैं उनको मुफ्त के राशन मिल रहे हैं। बाकी चीज़ें जिस जिस हिसाब से लोगों की पॉकेट साइज़ बढ़ रही है उस हिसाब से मार्केट का इन्फ्लेशन बढ़ता घटता रहता है। तो इस पर बहुत आ, मुझे नहीं लगता कि इसका असर रहता है।
बीजेपी आप लोगों के सामने मुख्य विपक्षी दल कौन उभर के आ रहा है और आप भी बीजेपी जो है खलीलाबाद विधानसभा में किससे लड़ाई मान रही है?
भारतीय जनता पार्टी खलीलाबाद में, चाहे मेहदावल में, चाहे हैंसर में, एक तरफा चुनाव जीतेगी। आप देख लीजिएगा। आप आज हम लोग यहाँ पर इंटरव्यू दे रहे हैं, दस तारीख के बाद भी मैं आपको इसी कार्यालय पर इंटरव्यू दूंगा। आप एक तरफा लड़ाई होगी, एक तरफा लोग जीतेंगे, जनता एक तरफा वोट करेगी, जनता राम मंदिर के लिए वोट करेगी, जनता काशी कॉरिडोर के लिए वोट करेगी, जनता हर जनपद में एक मेडिकल कॉलेज के नाते वोट करेगी, जनता मुफ्त राशन के नाते वोट करेगी, जनता चौबीस घंटे बिजली के नाते वोट करेगी, जनता अच्छी सड़कों के नाते वोट करेगी, जनता हर जगह जो उत्तर प्रदेश में पाँच छः इंटरनेशनल एयरपोर्ट खुले हैं, एयरपोर्ट खुले हैं, डोमेस्टिक एयरपोर्ट खुले हैं, उसके नाते वोट करेगी। जनता इन सब चीज़ों के लिए वोट करेगी, जनता दीपोत्सव के नाते वोट करेगी। एक तरफा हम जीतेंगे, इसमें कहीं if but नहीं है। जो लोग जिस विचारधारा के थे, जो लोग गुंडा प्रवृत्ति के थे, जो लोग माफिया प्रवृत्ति के थे, जो लोग गुंडई करना चाहते थे, नेतागिरी का मतलब लोग गुंडई समझते थे, उन लोगों की गुंडई जिस पार्टी से उनकी विचारधारा मिलती थी उस पार्टी में वो लोग गए हैं और जनता उनकी गुंडई भुलवा देगी इसी चुनाव के अंदर। आप देखिएगा, इस चीज़ को नोट कर लीजिए।
ये हमारे साथ थे वैभव चतुर्वेदी जी, भाजपा के नेता हैं और उनका साफ तौर पर मानना है कि इस बार जो है खलीलाबाद विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर परचम लहराएगी और जो योगी जी के कार्यकाल में बीते पाँच सालों में जो विकास के काम हुए हैं और जो सुशासन का राज रहा है उसको देखते हुए जनता जो है भारतीय जनता पार्टी को वोट एक बार करेगी और योगी जी की सरकार फिर एक बार जनता बनाएगी। कैमरा पर्सन मोहम्मद हुसैन के साथ Hemant Singh, News World India, Sant Kabir Nagar.
खबर बाराबंकी से है, जो अपने आप में विचित्र है, अपने आप में अनोखी है। यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दल इस बार अपनी अपनी पार्टी की सरकार बनने का दावा कर रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ पार्टियों के समर्थकों ने अपने अपने अलग अलग अंदाज में पार्टी को जिताने के लिए तमाम तरह के जतन और पूजा पाठ करना शुरू कर दिया है। ऐसा ही एक मामला बाराबंकी जिले से सामने आया है, जहां पर समाजवादी पार्टी के समर्थकों ने अपने घर पर सपा मुखिया अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव की फोटो भगवान के बराबर रखकर उसकी पूजा पाठ करना शुरू कर दी है और ठानी है कि यह पूजा विधानसभा चुनाव के नतीजे आने तक जारी रहेगी।
हम लोग इनकी पूजा करते हैं और पूजा करते रहेंगे जब तक कि मुख्यमंत्री नहीं बन जाते हैं, और सभी वोट देंगे। हैं, जैसे जगत का कल्याण भगवान करते हैं वैसे उत्तर प्रदेश का कल्याण ये करेंगे अखिलेश यादव जी।
पूजा अर्चना हम कर रहे हैं अखिलेश भैया के लिए। अखिलेश भैया को मुख्यमंत्री बनाना है। योगी बाबा से कुछ नहीं होता है। उत्तर प्रदेश में कोई विकास नहीं हो रहा है। अखिलेश भैया जब मुख्यमंत्री थे बच्चे भी शिक्षित थे। अब बच्चों की पढ़ाई बर्बाद हो रही है। देश विकसित नहीं हो रहा है।
जालौन में तमंचे से केक काटते हुए एक युवक अपना जन्मदिन मना रहा है। साथ ही तमंचे से ही वह अपने दोस्तों को केक खिला रहा है, जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि युवक अपने साथियों के साथ मिलकर तमंचे से पहले केक काटता है और फिर उसे तमंचे की नोक पर केक को रखकर दोस्तों को खिला रहा है। इस वीडियो के वायरल होने के बाद हड़कंप मच गया। साथ ही जानकारी मिलते ही स्थानीय पुलिस आरोपी युवकों की तलाश में जुट गई। फिलहाल घटना में शामिल एक युवक को गिरफ्तार किया गया है। ये तस्वीर आप देखिए, जालौन की तस्वीरें हैं जहां पर तमंचे से केक काट रहे युवक का वीडियो वायरल हुआ है। इस युवक ने पहले तमंचे से केक को काटा, फिर उसी तमंचे की बट पर केक को रखकर वो अपने दोस्तों को खिलाता हुआ नजर आ रहा था। इस पूरे बर्थडे सेलिब्रेशन का वीडियो बनाया गया और इस वीडियो को किसी ने सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया, जो कि अब वायरल है। वायरल होने के बाद प्रशासन के बीच हड़कंप मच गया। हड़कंप मचते ही आनन फानन में दबिश दी गई, सूचना जुटाई गई कि वो कौन लोग थे। ऐसे में एक युवक को गिरफ्तार किया गया है। बाकी जो मुख्य रूप से जो नजर आ रहा है, जिसने केक को काटा है, वो अभी फरार बताया जा रहा है।
मीडिया सेल के माध्यम से हमें हमारे संज्ञान में एक वीडियो आया जिसमें कुछ लोगों द्वारा तमंचे से केक काटते हुए दिखाया गया था। उस वीडियो को संज्ञान में लेते हुए पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा एक टीम यहाँ पर बनाई गई कोंच थाने की, और अभी रिसेंटली ही लास्ट मतलब इवनिंग में कल पंद्रह तारीख को शाम के टाइम में लगभग आठ बजे एक व्यक्ति उसमें गिरफ्तार किया गया है जिसका नाम मोहम्मद सुहेल उर्फ भाऊ उर्फ कांचा है, और उसे गिरफ्तार करके उस पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। इसमें वीडियो में अन्य लोग भी दिखाए गए हैं जिनकी तलाश की जा रही है और अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
सहारनपुर में मुहर्रम अली पप्पू के समाजवादी पार्टी में ज्वाइन होने पर पंजाबी एवं सिख समाज के द्वारा जो इस्तीफे दिए जा रहे थे और समाज के लोगों में जो रोष था, उस संबंध में आज समाजवादी पार्टी से पार्षद एवं पंजाबी सिख समाज नेता अभिषेक टिंकू अरोड़ा द्वारा पुल खुमरान निकट आवास से पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया गया कि मुहर्रम अली पप्पू दो हज़ार चौदह में हुए दंगों में मुख्य आरोपी था और अचानक से समाजवादी पार्टी की सदस्यता लेने के बाद पंजाबी एवं सिख समाज में भारी रोष व्याप्त हो गया है, जिसके बाद लगातार पार्टी से समाज के लोग इस्तीफा दे रहे हैं। इसको लेकर वार्ड सैंतालीस पार्षद एवं प्रदेश सचिव अल्पसंख्यक सभा समाजवादी पार्टी अभिषेक टिंकू अरोड़ा द्वारा अपने आवास पर मुहर्रम अली पप्पू के समाजवादी पार्टी में ज्वाइन होने पर पत्रकारों को संबंधित जानकारी दी गई। क्या कुछ कहा मुहर्रम अली ने, आप भी सुनिए।
देखिए, मैं व्यक्तिगत रूप से इस फैसले से बहुत आहत हूँ और ये एक व्यक्ति के द्वारा निजी हित में लिया गया फैसला है, ना कि इसकी हाईकमान को और प्रदेश नेतृत्व को इसकी कोई भी जानकारी नहीं थी। और जो सिख समाज और पंजाबी समाज के लोगों ने इस्तीफा देने का काम किया है, हमने रात एक मीटिंग पंजाबी और सिख समाज के युवकों की करी है और उन्हें समझाने का काम किया है कि देखिए दो हज़ार बाईस में समाजवादी पार्टी की सरकार आ रही है, अखिलेश यादव जी हमारे मुख्यमंत्री होंगे। और जब मुहर्रम अली पप्पू के द्वारा दंगा करा गया था सन दो हज़ार चौदह में, तब भी समाजवादी पार्टी की सरकार थी और समाजवादी पार्टी की सरकार ने तिरासी मुकदमे लगाने का काम मुहर्रम अली पप्पू पे किया था, रासुका लगाने का काम उन पे कर किया था। तो बिल्कुल भी निराश होने की जरूरत नहीं है। अखिलेश यादव जी सिख समाज और पंजाबी समाज के साथ हैं, सब लोग पार्टी में रहकर समाजवादी पार्टी के लिए कार्य करेंगे।
औरैया में भतीजी के आरोप के बाद मीडिया के सामने आए भाजपा विधायक के भाई देवेश शाक्य बोले, मेरे ऊपर लगे आरोप निराधार हैं, परिवार का सहारा लेकर कुछ लोग मुझे बदनाम करने की साजिश कर रहे हैं। रिया मेरी भतीजी और बेटी की तरह है, भतीजी के आरोप निराधार हैं। पहले आप भतीजी ने क्या कुछ कहा है उसको सुनिए, फिर उनके चाचा देवेश शाक्य का उस पर जवाब भी सुनिएगा।
मेरे आदरणीय पिता श्री विनय शाक्य जी ने पच्चीस वर्ष से जो राजनीति करी है, वो उन्होंने दलितों, पिछड़ों, व्यापारियों और खास करके समाज, हमारे समाज शाक्य, मौर्य, सैनी और कुशवाहा समाज के लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी है, बहुत संघर्ष किया है। समाज की सम्मान की लड़ाई के ऊपर मेरे पिताजी के ऊपर पूर्व में हमले हुए हैं। समाजवादी पार्टी ने मेरे पिताजी पर हमले कराए हैं। मुझे अभी भी याद है, दो हज़ार पाँच की बात है, मेरी बुआ की शादी थी, उसमें भी मेरे पिताजी के ऊपर गोली चली थी और मेरे पिताजी ने गाड़ी के पीछे छुप कर अपनी जान बचाई थी। बड़ेड़ा बड़ेड़ा हार में उनके ऊपर जब जिला पंचायती चुनाव के चल रहा था, जिला पंचायत चुनाव चल रहा था, तब मेरे पिताजी के ऊपर हमले हुए थे।
देखिए, क्या सच्चाई थी बढ़ गई?
राजनीति में समय समय पर परिस्थितियां बदलती रहती हैं।
आपकी भतीजी ने आरोप लगाया है कि आपने उनके पिता को समाजवादी पार्टी भेज दिया है, इसका क्या कहना है?
देखिए, ऐसा है, राजनीति में कुछ लोग परिवार का सहारा लेकर मेरी राजनीतिक छवि धूमिल करना चाहते हैं।
हापुड़ की पिलखुआ पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी। पुलिस ने विधानसभा चुनाव में खपाने के उद्देश्य से हरियाणा से लाई गई ग्यारह लाख रुपए मूल्य शराब की एक सौ बहत्तर पेटियां बरामद की हैं। पुलिस ने शराब की तस्करी के आरोप में दो शराब तस्करों को गिरफ्तार भी किया है। अपर पुलिस अधीक्षक सर्वेश मिश्र ने बताया कि थाना पिलखुआ पुलिस छिजारसी टोल के पास वाहनों की चेकिंग कर रही थी कि एक यात्री बस को रुकने का इशारा किया। उसमें सवार दो लोग बस छोड़कर भाग खड़े हुए। पुलिस ने पीछा कर दोनों आरोपियों को गिरफ्तार करा है।
एस ओ जी टीम एवं पिलखुआ टीम द्वारा एक अंतर्राज्यीय गिरोह के दो सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है, जिनमें एक का नाम राजेश है, दूसरे का नाम लालू है। इनके पास से एक सौ बहत्तर पेटी शराब की बरामदगी की गई है और जिसकी कीमत मार्केट में करीब साढ़े ग्यारह लाख बताई जा रही है। चुनाव के दौरान विभिन्न जनपदों से इनके पास डिमांड आती थी। इनका एक जो सरगना है, जो कि अभी इसमें गिरफ्तार नहीं हुआ है, है वो इनको फ़ोन के माध्यम से बताता था कि, कि फला जगह पे इसको डिलीवर करना है, तो वहाँ पर ये डिलीवर करते थे। अभी उसकी तलाश की जा रही है। उसके पकड़े जाने के बाद से इसमें और भी रिकवरी हो सकती है तथा इनके गिरोह के अन्य सदस्यों को भी पकड़ा जाएगा।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।